हेलो फ्रेंड टेक विद मनिश यूटूब चैनल में आपको स्वागत है मैं मनिश कुमार चंद्रा आज का टॉपिक है लेड़ी वल्फ रिपियर हेलो फ्रेंड टेक विद मनिश यूटूब चैनल में आपको स्वागत है मैं मनिश कुमार चंद्रा मैं इसमें पोजेट एंड रिपियर से सम्नित वीडियो जाते रहूंगा तो इस चैनल में बने रहने के लिए सब्सक्राइब लाइक कमेंट एंड सेयर जरू करें थेंट परवाची है वे नाइस देर यह बल्फ रिपियर के लिए आया हुआ है जो हैवर्स कंपनी का है और पंद्रा वाट का है देते हैं इसमें क्या प्लाब्लम है जब होडर में आगे देखा तो यह कुछ काम भी कर रहा था सबसे पहले इसका डिफूजर खोलेंगे इसका हम डिफूजर खोल दिया है हम देखते हैं किस में प्लाब्लम है इसमें इसमें सापसाप परहशा है कि इसमें लेडी की ख्राव है इसमें तीन क्ला दपदह दिख रहा है इसमें तीन कल दपदह We एक D3 में, एक D13 में, एक D10 में, यह LED पेनल खराव है, अब इसका circuit board देखेंगे की okay है की नहीं है, तो इससे पहले हम इसका output voltage देखेंगे कितना है, मल्टी मिटर से output voltage चेक करेंगे, अगर output voltage 85 से 130 बोल्ट के बीच में है, तो driver okay है, तो अब मल्टी मिटर से अब चेक करेंगे की देखेंगे कितना बोल्ट आ रहा है, और इसको स्रीज बोल्ट में चेक करेंगे पहले, हम मल्टी मिटर को DC 200 बोल्ट में सेट करेंगे, इसमें output में प्लस मानस है DC, इसमें आप प्रोब करके चेक करेंगे, प्लस में red wire और मानस में black wire में चेक करेंगे, इसमें आपका 95, 96, 86, 95 का सबस बुल्ट आ रहा है, इसका driver circuit okay है, तो हमको इसका LED kit replace करना परेगा, अब हम इस LED kit को निकालेंगे, इस screw के से, इस screw को unscrew करेंगे, फिसकार निकालेंगे, हम इसके दे हम इसको replace करेंगे, यह 15 watt का LED kit है, MCPCB LED kit भी बोलते हैं, इससे पहले हम इसमें heat sink paste लगा लेते हैं, यह पेस्ट लाते हैं, heat sink compound भी बोलते हैं, अब इसमें हम screw लगा लेते हैं, अब हम इसमें अच्छे तरह से screw लगा लिए हैं, अब हम इसमें wire का connection करेंगे, जो red wire है हो plus में connect करेंगे, और black wire हो minus में connect करेंगे, अब हम इसका connection कर चुके हैं, जो black wire तो नहीं में तो white wire जो दिया है, minus में, और plus में red wire, अब इसको check का करेंगे कि जा रहा कि नहीं जा रहा है, तो glow का रहा कि नहीं जा रहा है, अब हम three spot में जा रहा कि नहीं जा रहा है, यह देखो अब अच्छी तरह से जा रहा है, यह ladybuff अब okay हो चुका है, अब इसको हम एक पर diffuser को लगा के check करते हैं, अब एक पर final test करके देखते हैं, यह हम अच्छी तरह से glow कर रहा है, थेंक पर वाचिंग, वे नाइस देख, धनिवाद,